ये देखिए रोड हिल रहा है, ये देखिए रोड के अंदर हाथ घुस रहा है, ये देखिए ये सारा छोड़कर ऐसे ही चले गए। फिर यहाँ पर आइए, यहाँ पर से देखिए रोड सही बना है भैया?
नहीं।
रोड सही बना है?
नहीं।
बना है सही?
नहीं।
बना है सही? ये देखिए आठ दिन हुए हैं इस रोड को बने हुए और आठ दिन में ये रोड अपने आखिरी पोजीशन पर पहुंच चुका। आखिरी पोजीशन मतलब ये धस रहा है, टूट रहा है, फट रहा है। ये आठ दिन का। और एक चीज दिखाइए इधर आके राजू भाई, ये किस तरीके से रोड फट गया है, क्यों फटा है, कैसे फटा है, इसका जवाब कौन देगा? कॉन्ट्रैक्टर। आठ दिन के अंदर रोड पे घास जमेगा। ये देखिए कितना घास जमा हुआ है। ये देखिए, ये है, एक चचा है, ये देखिए, ये देखिए, देखिए इसको दिखाइए चचा।
देखिए ना,
ये कई दिन हुआ है बना हुआ?
आठ रोज हुआ है।
आठ रोज में ये रोड उखड़ रहा है। मतलब मिट्टी के ऊपर सिर्फ एक लेयर रख दिया गया है। जो रोड का सोलिंग होना चाहिए जिस तरीके से इसके नीचे, ये देखिए। अब लोग ये करते हैं तो फिर कॉन्ट्रैक्टर क्या करते हैं, एक आवेदन बनाते हैं, आवेदन बनाकर ऊपर विभाग में दे देते हैं कि यहाँ पर हमें काम करने में लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं, मतलब सरकारी काम में बाधा पहुंचा रहे हैं। इन लोगों को डर है कि अगर मैं कॉन्ट्रैक्टर को बोल दूंगा कि ऐसा काम मत कीजिए तो कॉन्ट्रैक्टर हमारे ऊपर केस कर देगा। कॉन्ट्रैक्टर इन लोगों को डरा दिया और इन लोगों को डर भी लग गया और वो ऐसा काम करके यहाँ से निकल चुके हैं। कितने दिन हुए चाचा रोड बने हुए?
आठ दिन आठ दिन।
ये आठ दिन में ऐसा ही रोड बना है।
आठ दिन में ऐसा ही रोड बना है।
ये इसको चलना है कम से कम पांच साल।
पाँच साल के लिए इस रोड।
ये कितने दिन इसकी वैलिडिटी होनी चाहिए? पांच साल तक। पांच साल तक इस रोड की मजबूती जो कॉन्ट्रैक्टर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सरकार जो उसको पैसे देती है कि आप पांच साल तक के लिए एक ऐसा रोड बनाइए कि उस पांच साल में वो रोड वो रोड डैमेज ना हो। लेकिन सिर्फ आठवें दिन ये रोड की हालत है। और जानते हैं ये रोड कैसे बना? इन लोगों ने टैक्स, ये जो स्वेटर खरीदा इसमें भी इन्होंने टैक्स पे किया है, ये जो बाइक पे चल रहा है इसमें भी इन्होंने टैक्स किया है। तेल इसमें डलवाते हैं ना, कितना दाम मोल होता है वहां कुछ?
जी। नहीं नहीं।
उसमें आपको इसलिए नहीं हो पाता क्योंकि सरकार को टैक्स देते हैं।
सरकार को टैक्स देते हैं।
ये माइक मैंने खरीदा, इसमें भी मैंने टैक्स पे किया है। ये वीडियो बना रहा हूं, फेसबुक हमको पैसा देगा, यूट्यूब हमको अमेरिका से पैसा भेजेगा, और हम उसमें क्या पे करते हैं हर महीने? हर महीने मैं सरकार को टैक्स इसलिए देता हूं ताकि सरकार जो है अपना काम करे। सरकार वो पैसा कॉन्ट्रैक्टर को देती है और कॉन्ट्रैक्टर यहां पर ऐसा काम करके लूट खसोट मचाकर चले जाते हैं। एक आवेदन भी दे देते हैं कि कोई उसके काम में बाधा नहीं पहुंचाए, क्योंकि सरकारी काम में बाधा पहुंचाने के बाद आपके ऊपर केस दर्ज हो जाता है। और लोगों को यही यहां पर हुआ, इन लोगों के खिलाफ एक दे दिया आवेदन कि गांव वाले हमें काम नहीं करने देते हैं, और इस वजह से ये लोग डर गए, आ गए चुपके से ऐसा काम कर कर चले गए। ऐसा रोड देखें कहीं अजूबा रोड है?
कहीं नहीं, कहीं नहीं। वो बोला कि हमको जो करना है हमको करने दीजिए, करने दीजिए हमको।
हाँ,
ये हमारा, हाँ मुंशी उसका जो था वही कहा कि हम जो कर रहे हैं करने दीजिए हमको।
कॉन्ट्रैक्टर, हाँ, नहीं तो फिर केस होगा, जो भी काम रोकेगा, इसीलिए आप लोग विरोध नहीं कर पाए।
हाँ हाँ हाँ, सही बात है।
वैसा बात नहीं कि गलत बात बोलते
आरपी कंस्ट्रक्शन एक कंस्ट्रक्शन की कंपनी है जो रोड बनाती है और ये रोड बना है भागलपुर ज़िले में। ये अजूबा रोड बना है भागलपुर जिला के कहलगांव प्रखंड के, कहलगांव प्रखंड ही है ना, सनौला प्रखंड, कहलगांव विधानसभा क्षेत्र। ये जगह का नाम
ये जगह का सोहायल।
सोहायल, सोहायल ग्राम पंचायत धुआवे।
ग्राम पंचायत धोआबै ग्राम पंचायत धोआबै।
वो सदानंद सिंह जो थे बिहार के विधानसभा अध्यक्ष, नौ बार के विधायक, उसी के अनुशंसा पे रोड तैयार हुआ।
अच्छा हाँ हाँ अभी हाँ अभी उसका तैयार हुआ है अब वही किया है।
इक्यासी लाख रुपए का टेंडर है।
इक्यासी लाख छियासी हज़ार का टेंडर है।
चचा को सब मालूम है, सही बात, बोर्ड लगा हुआ है बिल्कुल।
आज देख लीजिए नहीं तो जा कर के बोर्ड लगा हुआ है।
अभी पवन यादव विधायक है।
हाँ
हाँ,
पवन यादव का भी विधायक एम एल ए है।
कोई मतलब नहीं उन लोगों को।
हाँ अभी कभी देखने के लिए नहीं आया जब से जीता है।
उससे मतलब नहीं कोई नहीं आया कोई नहीं आया है।
अच्छा, ऐसा ऐसा क्यों होता है पता है? ऐसा क्यों होता है?
ऐसा कोई क्या होता है तो घुसखोरी है।
वही चीज जान,
मुखिया भी एक दिन आया देख करके चला नहीं बनने दीजिए बनने दीजिए।
मुखिया जी यही बोलते हैं।
हाँ तब क्या?
कौन है मुखिया?
मोनू सिंह।
क्या बोला, बनने दीजिए।
हाँ अरे हम लाए हैं रगेद कर लाए हैं भाग गया था।
अच्छा,
हम लाए हैं जो भी बन रहा है बनने दीजिए।
जैसे भी मतलब उस कॉन्ट्रेक्टर तो इक्यासी लाख टका ले लिया।
नहीं। हाँ हाँ इक्यासी लाख ले लिया ये तो तीन साल से ही पड़ा हुआ है रोड़ी बिछा करके। हम लोग कहे हम लोग उसी में भूलेंगे।
हाँ,
कहा कि नहीं बनने दीजिए बनने दीजिए। यही कह करके और
ये देखिए रोड की हालत देखिए, ये देखिए रोड की हालत देखिए, रोड पर घास जम गया है। घास इसलिए जम गया है कि सिर्फ एक से डेढ़ इंच ये रोड मोटा है, उसके नीचे जो है मिट्टी है, ना तो कोई सोलिंग हुआ है, रोलर दिया गया है, ये न तो मेटल दिया गया है, ना तो उसको रोलिंग किया गया है।
देखिए ना बस।
किस तरीके से घास जमा है, इधर भी दिखाइए राजू भाई, रोड अभी देखिए आठ दिन में किस तरीके से ये उखड़ रहा है, दिखाइए इधर, ये देखिए, दिखाइए चाचा, ये देखिए, ये देखिए, देखिए, दिखाइए, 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 इस, इस पर फोकस कीजिए। ये देखिए रोड हिल रहा है, ये देखिए रोड के अंदर हाथ घुस रहा है, ये देखिए, ये देखिए। अब इसको ऐसे ही रख दीजिए, अब इसको ऐसे ही रख दीजिए, नहीं तो फिर एक केस हो जाएगा, एक फिर केस कर देगा वो लोग कि रोड उखाड़ दिए। रोड उखाड़ा नहीं गया है, ये आईना है, ये रोड दिखाने के लिए कि देखिए किस तरीके से रोड बनाया गया है, किस तरीके से यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर काम कर कर रफू चक्कर हो गए हैं, किस तरीके से
और बोल के भी गए हैं कि केस के ऊपर होगा तुम्हारे ऊपर।
बोल के गए हैं आपको गांव वालों को कि केस हो जाएगा,
जो हाँ जी जी गाँव वाले को बोला है केस होएगा जो इसका खिलाफ करेगा।
नहीं बनने दीजिएगा।
नहीं बनने दीजिएगा तो केस। अब बताइए ऐसे काम का विरोध होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? सरकार ने पैसे दिए हैं ना, अब सरकार को लोग इतना इतना टैक्स पे करते हैं, इस तरीके से कॉन्ट्रैक्टर अगर ढिलाई दिखाएगा, इस तरीके से कॉन्ट्रैक्टर लूट मचाएगा, तो फिर लोग तो विरोध करेंगे। ये देखिए किस तरीके से रोड पर घास, ये देखिए रोड पर घास, देखिए किस तरीके से ये घास जम जम गया है। ऐसा ऐसा काम होता है बिहार में। हमारा बिहार जो है ना एकदम बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पर जो है कॉन्ट्रैक्टर है, ठेकेदार है, वो लोगों का पेट इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि इतना माल गपत कर जाते हैं तब भी उनका पेट नहीं भरता है। उन्हें तो बस अपने पैसों से मतलब है कि कितना इस टेंडर में कितना कमाना है, जितना ज्यादा से ज्यादा कमाना है। एक एक टेंडर करने के लिए लोग इसी के लिए ठेकेदार जो है एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं कि बढ़िया माल कमाई होगा, बढ़िया माल छापा जाएगा, पूरा मलाई मारा जाएगा। और मलाई तो वो मार कर चले जाते हैं, बाकी भुगतता कौन है ये लोग। इन लोगों से जब जो है टैक्स लेने की बारी आती है, इन लोगों को कहीं कोई छूट नहीं मिलता। पेट्रोल पे जाए, गाड़ी पे जाए, दुकान में जाए, हर जगह फिक्स रेट है। ये लोग टैक्स पे करते हैं, जो जीएसटी लगता है, गुड सर्विस टैक्स, वो हर चीज में ये लोग पे करते हैं, लेकिन फिर इनको न, मिलता क्या है? ये चीज है। आम पब्लिक है यहाँ पर, देख लीजिए, किसी से पूछिए रोड अच्छा बना है, सब रोड सही बना है भैया?
नहीं।
रोड सही बना है?
नहीं।
बना है सही?
नहीं।
बना है सही?
नहीं सही।
नहीं बना। क्या क्या कहिएगा ये रोड पे?
नहीं
ऐसे रोड बनता है?
नहीं।
देखें कहीं ऐसा रोड बनते हुए?
नहीं।
चाचा आप देखें, उम्र हो गया आपका, दाढ़ी पक गया, उम्र, देखा ऐसा रोड?
नहीं नहीं तो नहीं नहीं घास जम गया है।
आठ दिन, कै दिन हुआ है?
आठ दिन के अंदर आठ दिन हुआ है।
आठ दिन हुआ है इस रोड को बने हुए। ये हमारे बिहार के कॉन्ट्रैक्टर जो है, जो अजूबा कर देते हैं बिहार में कि रोड कैसे कैसे जगह पर जो कैसा कैसा काम करके निकल जाते हैं। और उन्हें तो क्या है, वो तो चले गए, बाकी इन लोगों को क्या भैया कुछ कहना है आपको? आप युवा हैं और इस तरीके से काम करके चला गया, आप लोगों ने अपोज नहीं किया, विरोध नहीं किया?
अरे जनता लोग तो किया था पर उन्होंने धमकी दे के गया था यहाँ से कि अगर
हम्म। रोड भी बनवाएगा, गलत काम भी करेगा, ऊपर से धमकी भी देगा
तो धमकी वो तो सब सरकार के ऊपर है <clears throat> कि जो रोड जो बनवाया था अच्छा बनना चाहिए।
सरकार। हाँ,
पैसा जो आया था उनका सारा खा पी के सब टंच हो गया।
सब खा पी के उधर इधर भी होता क्या जानते हैं, जो फैक्ट बात है, सच है लेकिन कड़वी होगी। वो कॉन्ट्रैक्टर लोकल एरिया के एक दो दलाल को पकड़ते हैं, एक दो दलाल जो लोकल एरिया में जिनकी पहुंच होती है, उन लोगों के जेब में वो कुछ पैसे डाल देते हैं। वो दलाल तो मुंह बंद कर लेता है, फिर वो बाद में आके यहाँ पे चापलूसी करता है कि नहीं वो बनने दीजिए, बनने दीजिए, बहुत मुश्किल से है, कभी नहीं बन रहा था, अब बन रहा है तो आप लोग काम रुकवाना चाह रहे हैं। यही हुआ है यहाँ पर भी। यहाँ पर भी कुछ आसपास के लोगों को शायद, जैसा कि लोग बता रहे हैं कि पैसा खिलाया गया, ऑफ कैमरा तो सब यही बोल रहे हैं कि यहाँ पर लोकल जो जिम्मेदार लोग थे वो लोग भी चुप क्यों हैं, इस तरीके से कॉन्ट्रैक्टर को रोका क्यों नहीं गया और ये हालत कैसे आई। चचा अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं चचा?
ठीक है।
ये रोड आपके यहाँ बना हुआ है, हमको अजूबा लगा देखने, इसीलिए हम लोग दिखाने के लिए आए।
ये गलत ढंग से बनाया है। हाँ ये गलत ढंग से बनाया है।
गलत ढंग से बना है।
हाँ उसको हम बोले थे रोके उसको कि आप जो है ये ठंडा माल देते हैं गरम दीजिए पिचिंग ठीक से कीजिए।
आप लोग कुछ, हाँ हम्म हाँ हाँ हाँ,
ड्राइवर ने भी मना किया लेकिन उसकी बात को भी नहीं माना।
वो मुंशी ठेकेदार,
हाँ, नहीं ड्राइवर जो कि रोला वाला ड्राइवर है कहा कि हमारा रोला बैठ नहीं रहा है आप माल नहीं दे रहे हैं गलत कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ
और ये जेसीबी से जो है झड़वाई ये लेबर से जो खुदवा रहे हैं ये गलत कर रहे हैं।
हाँ।
और वो अपने ठेकेदार को खबर किया कि हमको यह नहीं कहिएगा कि रोला से काम नहीं किया है।
अंदर भी वो जो सोलिंग वगैरह होता है, पत्थर मेटल दिया जाता, नहीं दिया है, नहीं?
हाँ पत्थर नहीं दिया है। नहीं।
गर्दाम दे दिया है।
मतलब मिट्टी के ऊपर ही खाली एक लेयर डाल के चला गया।
गर्दे में दे दिया हाँ पहले का जो है वही
साफ़ भी नहीं किया है बढ़िया
हाँ।
है।
साफ़ नहीं किया इस रोड को।
बस ना तो पत्थर डाला, मेटल डाला, कुछ नहीं डाला।
नहीं कुछ नहीं पहले का जो तीन साल बाद हुआ वही डला हुआ वो उसी पर डाल दिया। उसी पर अलकतरा चला दिया।
ओह my God.
वो नहीं किया है कि उस पर देंगे कुछ नया।
वो तो घास घास उग गया है। देखिए ना चलिए ना आगे आगे चलिए
हाँ हाँ हाँ।
जैते जैते अभी मौत जैते।
हाँ।
बिल्कुल ऐसे मामले को संज्ञान में लेने की आवश्यकता है। संज्ञान में कौन लेगा इस क्षेत्र के जो वर्तमान के विधायक हैं?
घास जन्मा हुआ
संज्ञान में कौन लेगा जो भागलपुर जिला के सांसद हैं? संज्ञान में कौन लेगा जो आला अधिकारी हैं, जो रोड इस डिपार्टमेंट के लोग हैं वो लोग? क्या आप लोग ठेकेदार को ऐसे ही पैसा लुटा दीजिएगा बिहारियों का? क्या ऐसे ही बिहारियों का पैसा बर्बाद हो जाएगा? सरकार के पैसे का ऐसे ही लूट खसोट होगा, ऐसे ही बंदरवाट होगा, जिसको ठेकेदारी मिल गया उसी का मनमाना चलेगा, जैसा मर्जी होगा वैसा काम। ऐसे ठेकेदार का तो पैसा रोक देना चाहिए। यहाँ पर जो भी ठेकेदार है उसका पैसा रोकना चाहिए, या फिर उनको दोबारा इस काम को शुरू से करवाए। आए रोड खोदे, उसके ऊपर फिर मेटल दे, मेटल देने के बाद फिर उसके ऊपर पिचिंग करे, तब जाकर जो है रोड की कंडीशन अच्छी होगी, रोड की स्थिति बढ़िया होगी। एक चीज देखिए कि रोड यहाँ तक बना है, अब रास्ते में गांव है, गांव से पानी निकासी के लिए एक नाला है, वो दिखाइए राजू जी जरा सा। उस नाले के सामने लगभग 20 मीटर जो है रोड को नहीं बनाया गया। कॉन्ट्रैक्टर जो है, संवेदक जो है वो छोड़कर चले गए। हो सकता है यहाँ पर एक उसके कॉन्ट्रैक्ट में जो होगा एक पुलिया भी हो सकता है कि पानी निकासी के लिए पुलिया तो होगा ही, इसलिए उसका पुलिया भी नहीं बनाना था, रोड भी नहीं बनाना था, रोड खराब बनाना था, ये सारा छोड़कर ऐसे ही चले गए। फिर यहाँ पर आइए, यहाँ पर से देखिए, ये लगभग यहाँ तक देखिए, ये यहाँ तक, मतलब बीच का 20 मीटर। कैसा काम, कैसे कॉन्ट्रैक्टर और कैसे लोगों को सरकार काम करने दे देती है कि जिन्हें ये भी पता नहीं है कि रोड कैसे बनाना है, कैसे मेंटेन करना है, कैसा मटेरियल डालना है, कितना मजबूत बनाना है, शायद उसे ये भी पता नहीं। वैसे कॉन्ट्रैक्टर का तो सबसे पहले जो है लाइसेंस रद्द होना चाहिए। और ऐसे कॉन्ट्रैक्टर जो छोड़ छोड़ कर काम करेंगे, तोड़ फोड़ कर काम करेंगे, आठ दिन रोड को बने नहीं हुए हैं, रोड उखड़ रहा है, ऐसा लग रहा है एक लेयर रखा हुआ है, हाथ अंदर पूरा घुस रहा है, वो मैंने दिखाया आपको। चाचा ये वाला रोड, ये वाला ये बीच में क्यों छोड़ दिया, नहीं पूछे?
ये छोटे हम पूछे कहा कि बाद में बनाएँगे।
हाँ।
कहीं तीन साल हो गया अब कब बनाइएगा बाद में? कहा पाँच साल का है।
हाँ।
हम कहे पाँच साल तो अब चौथा साल चल रहा है एक साल के बाद में बंदे होगा काम। तो आप क्या काम कर रहे हैं?
हाँ।
कहा नहीं वो आप नहीं समझते सरकारी
मतलब बड़का घपला, ऐसा लग रहा है कि बड़ा घपला
हाँ बड़का घपला है।
हाँ बड़ा घपला घपला है।
है ना।
यह यह रोड भागलपुर जिला में नहीं बना है।
हाँ। ऐसे
हाँ,
हाँ भागलपुर जिला में नहीं बना है ऐसा रोड।
एकदम खराब।
ऐसा खराब रोड पूरे बिहार में नहीं बना होगा,
ऐसा पूरे बिहार में नहीं बना है।
इतना घटिया रोड।
है इतना घटिया रोड।
घपलेबाजी सरेआम यहाँ पर चचा लोग आरोप लगा रहे हैं। सही आरोप आरोप भी इनका सही है, जिस हिसाब से काम हुआ है कि यहाँ पर कितना घपलाबाज करके गए हैं यहाँ के कॉन्ट्रैक्टर, यहाँ के संवेदक। और ताज्जुब की बात तो यह है कि वैसे लोगों को कॉन्ट्रैक्ट भी मिल जाता है, आरपी कंस्ट्रक्शन है कि और वैसे लोग यहाँ पर काम करके निकल जाते हैं, मोटा माल छाप के निकल जाते हैं। इक्यासी लाख का टेंडर है और इक्यासी लाख में अगर आंकड़ा लगाइएगा, हमें नहीं लगता कि पचास लाख से ज़्यादा का भी यहाँ पर खर्च हुआ होगा। इतना इतना माल अगर एक ठेकेदार को बचेगा तब तो पूरे बिहार में रोड ऐसा ही बनेगा। हर जगह ठेकेदार ऐसे ही गपत गोल करेंगे लोगों के पैसे को, सरकार के पैसे को, और सरकार के पास पैसा हमारा, इनका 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 हम लोग टैक्स पे करते हैं। सभी लोग अपने अपने चीज़ जो भी खरीदारी करते हैं उसमें टैक्स देते हैं और वही पैसे का बंदर बांट कौन करता है, ठेकेदार के अकाउंट में जाकर वो शिफ्ट हो जाता है। ये सारी चीज़ें और ऐसे रोड को देखकर आप भी चकरा जाएंगे।